हेलो दोस्तों, नमस्ते। मैं अपने चैनल पे आप सबका स्वागत करती हूँ। दोस्तों, हँसते रहिए, मुस्कुराते रहिए, पॉजिटिव रहिए, पॉजिटिव सोचिए, पॉजिटिव रहेंगे सफलता अवश्य मिलेगी। आप सबके चेहरे पे मुस्कुराहट हो, आप सब स्वस्थ और मस्त हो, आप सब स्वस्थ रहेंगे, हम भी स्वस्थ रहेंगे। आप सबका सोल पर्पस पूरा हो, आप सबकी रीयूनियन हो, आप सबका कॉन्फिडेंस लेवल बढ़ता जाए, आप सबकी इच्छाएँ पूर्ण हो। So my soul family, my viewers, my subscribers, God bless you. खुद पर विश्वास कीजिए, प्रेयर कीजिए और पॉजिटिव होकर अच्छे चीज मैनिफेस्ट कीजिए और खुद से प्यार कीजिए, खुद से जुड़िए और खुद को यूनिवर्स गॉड को सरेंडर कर दीजिए। So my soul family, my viewers, my subscribers, God bless you. Dear, ये जो वीडियो है आपके पार्टनर की करेंट एनर्जी पर है। इस वक्त आपके पार्टनर आपको लेकर क्या फील कर रहे हैं, क्या सोच रहे हैं, क्या उनका नेक्स्ट एक्शन है जो नो कॉन्टेक्ट सिचुएशन में है। तो डियर, ये ऑल साइन के लिए है, male female married and married सब के लिए ये कलेक्टिव रीडिंग है। तो <clears throat> किसी को रेजोनेट कर भी सकता है, किसी को नहीं भी कर सकता है, बट आप लोग पॉजिटिव रहें, इसलिए आपके पॉजिटिव विचार ही आपको सफलता तक ले जाती है। आप अपने इंट्यूशन को फॉलो जरूर करें। अगर ये वीडियो आपको रेजोनेट नहीं करता है तो मेरे चैनल का कोई भी वीडियो आपको फोकस कर रहा है उसको जरूर आप देखें, उसमें आपके पार्टनर की एनर्जी भी मिलेगी और गाइडेंस भी मिलेगी। अगर मुझसे पर्सनल सेशन लेना हो डियर तो मेरे ईमेल आईडी पे कांटेक्ट करें। मेरे ईमेल आईडी पे कांटेक्ट करेंगे, मैं आपको सारा डिटेल्स बता दूंगी। और <clears throat> मेरे पर्सनल चार्ज भी लगते हैं, जो भी मुझसे सेशन लेते हैं उनके पर्सनल चार्ज लगते हैं डियर। तो अगर आप जानना चाहते हो चार्ज भी तो मेरे ईमेल आईडी पे आप कांटेक्ट कर सकते हो डियर। चलिए, मैं इस वक्त जो एनर्जी पिक कर रही हूँ मेरे व्यूवर्स, पहले मैं आपकी थोड़ी एनर्जी पिक कर रही हूँ। मेरे कुछ व्यूवर्स की एनर्जी ऐसी है कि वो काफी सोचने वाले इंसान है, काफी सोच रहे हैं और कभी-कभी डीपली कुछ ज्यादा सोचने लगते हैं, जिससे कहीं ना कहीं वो स्टक हो जाते हैं। तो मैं यहाँ बोलूंगी बाबू कि आपको अपने साथ ऑनेस्ट होने की जरूरत है, बहुत जरूरत है, ठीक है, क्योंकि आप नहीं जानते हो कि आप कौन हो, आप क्या चाहते हो। खुद से जुड़ो, खुद से जानो आप अपने लाइफ में क्या चाहते हो, क्या फोकस है अपने लाइफ में, गोल्स पर, करियर पर, पार्टनर पर, हर चीज पर देखते हुए आप आगे बढ़ो, लेकिन कंफ्यूज मत हो, क्योंकि मेरे कुछ व्यूअर्स की देखने बहुत ज्यादा सोचने की आदत है, कभी बहुत ज्यादा सोच लेते हैं और कहीं ना कहीं रिलेशनशिप को भी लेके थोड़ा सा कंफ्यूजन हो जा रहा है। तो आपको कंफ्यूज होने की जरूरत नहीं है, आपको सिर्फ डिसाइड करना है और आपको अपने साथ ऑनेस्ट होना है, ये बहुत ज़रूरी है, ठीक है? क्योंकि देख रही हूँ कि आप बहुत कोशिश कर रहे हो किसी चीज़ को मैनिफेस्ट करने के लिए और वो चीज़ मैनिफेस्ट नहीं हो रहा है तो आप कहीं ना कहीं चिंतित हो जाते हो और काफ़ी सोचने लगते हो। डियर मेरे व्यूवर्स, मेरे सोल फैमिली, मैं यही बोलूँगी कि मेरे कुछ व्यूवर्स अभी इस जर्नी में न्यू न्यू आए हैं, मुझे ऐसी एनर्जी पिक हो रही है, तो मैं यही बोलूँगी कि आप लोग मेडिटेशन जरूर करना शुरू करें और सेवन चक्रा का मेडिटेशन करें, ओम चैंटिंग करें, आप शुरू करें। क्योंकि मैं देख रही हूँ कि अभी मेरे कुछ व्यूवर्स को पता नहीं है कि सोलमेट जर्नी क्या है, ट्विन जर्नी क्या है। तो अगर आप इस जर्नी को समझ रहे हो कि मैं इस जर्नी में हूँ तो प्लीज आप अपने ऊपर हार्ड वर्क करें, इनर वर्क करें और पार्टनर को चेस ना करें, अपने ऊपर काम करें, सेल्फ लव करें। तो ये मेरे कुछ व्यूवर्स की एनर्जी थी जो कि मैं आप लोग की एनर्जी पिक कर पा रही थी, लेकिन आने वाले टाइम में आप लोग की हाई वाइब्रेशन मैं देख रही हूँ। ऐसा लग रहा है कि कुछ न्यू साइकिल आप लोग के लाइफ में स्टार्ट होने वाला है, कुछ कार्मिक का एंड होने वाला है आपके पार्टनर के लाइफ से या फिर आपके लाइफ से। इसलिए माइंड को बिल्कुल पॉजिटिव कीजिए और पॉजिटिव होकर मैनिफेस्ट कीजिए। चलिए डियर, अब मैं आपके पार्टनर की एनर्जी पिक कर रही हूँ, तो ध्यान से सुनिए और पॉजिटिव रहिए और अपने पार्टनर के बारे में सोचिए और एंजल से गाइडेंस मांगिए और पॉजिटिव ही एनर्जी आप पिक करो और पॉजिटिव ही सोचना, गुस्सा नहीं, नफरत नहीं बाबू, सबको फॉरगिव करना है। क्योंकि आप सच में आपको खुद नहीं पता कि आप हो कौन। जब आप खुद को हील करते हो तब आप जानते हो कि मैं मैं हूँ और मैं इस दुनिया में कुछ बड़ा करने आई हूँ। तो चलिए डियर, अब आपके पार्टनर की करेंट एनर्जी देखिए डियर, मैं यहाँ जो देख रही हूँ आपके पार्टनर जो है आपके लिए लव फील जरूर करते हैं, ठीक है, लेकिन आपसे खुलकर कभी इजहार नहीं करते हैं। अभी भी मैं देख पा रही हूँ कि कुछ मेरे व्यूअर्स के पार्टनर उनके लाइफ में आए हैं, बात कर रहे हैं, सब कुछ कर रहे हैं, लेकिन खुलकर कमिटमेंट देने की बात नहीं करते हैं। एक्शन लेना चाहते हैं फिर खुद को कंट्रोल करते हैं, क्योंकि मुझे यहाँ दिख रहा है क्या कुछ के पार्टनर के लाइफ में बहुत स्ट्रांग मैं देख पा रही हूँ फैमिली इशू दिख रहा है, झगड़े फाइटिंग भी दिख रहे हैं, कुछ फादर को लेकर दिख रहा है या फादर या फिर उनके घर में किसी की हेल्थ इशू भी दिख रही है और कहीं ना कहीं पेरेंट्स से बहस भी हो रही है, झगड़े लड़ाई भी हो रहे हैं और ये लेकर भी हो रहे हैं डियर कि कहीं ना कहीं मुझे कुछ व्यूअर्स की मैं देख पा रही हूँ कि उनके पार्टनर हो सकता है कि कल्चर इशू हो, इसके वजह से भी हो रही होंगी फाइटिंग। और किसी के पेरेंट्स बिल्कुल नहीं चाहते हैं कि आपसे मैरिज हो।
अब कुछ मैं पार्टनर को देख पा रही हूँ कि दो रास्ते में वो जगल कर रहे हैं, उनका माइंड बिल्कुल काम नहीं कर रहा है, दो चॉइस है, मैं किस रास्ते जाऊँ। ऐसी भी एनर्जी आपके पार्टनर की है, लेकिन आप पर नजर बहुत रखते हैं, क्या करूँ कैसे करूँ, आपके पार्टनर काफी सोच, सोचते हैं, गिल्ट होता है, वो चाह कर भी आपकी तरफ नहीं बढ़ पा रहे हैं और कमिटमेंट देने के लिए आप बोल रहे हो तो वो कमिटमेंट नहीं दे रहे हैं, क्योंकि उनके अंदर वो हीलिंग आई ही नहीं है, उस प्रोसेस से वो गुजरे ही नहीं है। क्योंकि मैं देख पा रही हूँ मेरे कुछ व्यूअर्स बिल्कुल बैलेंस में नहीं है, कुछ लोग हाई वाइब्रेशन में है, लेकिन फिर भी आप कहीं ना कहीं अपने पार्टनर को चेस कर रहे हो। लेकिन मैं यहाँ बोल दूं कि कुछ कार्मिक का एंड होता दिख रहा है। मेरे कुछ व्यूअर्स ने काफी महीनों से बैलेंस करने की कोशिश की है और कहीं ना कहीं उनका कुछ ऐसा चीज मैनिफेस्ट होने वाला है। हो सकता है न्यू बिगिनिंग हो आपके पार्टनर के साथ। एक्शन लेते हुए कुछ के पार्टनर दिख रहे हैं जिन्होंने बैलेंस किया है, एक नई शुरुआत दिख रही है। तो आपके पर्सन जो हैं पेरेंट्स को मनाने की बहुत कोशिश कर रहे हैं, बहुत कोशिश कर रहे हैं, लेकिन आप ऐसा नहीं है, आपको जस्टिस भी मिलेगा और मिलता हुआ दिख भी रहा है। लेकिन मैं यहाँ बोल दूं बाबू कि थोड़ा सा स्लो एनर्जी है आपके पार्टनर की, आपकी तरफ बहुत स्लो बढ़ रहे हैं, लेकिन हाँ अपने पेरेंट्स से वो बात कर रहे हैं, मनाने की कोशिश कर रहे हैं, लेकिन कहीं ना कहीं आपके अंदर आपके पार्टनर बहुत ज्यादा फील करते हैं, कितना भी दूर जाने की कोशिश करते हैं, लेकिन एक कनेक्शन फील होता है जो कहीं ना कहीं स्पिरिचुअल कनेक्शन है भी। तो मैं यहाँ देख रही हूँ कि थोड़ी सी आपको वेट करनी होगी। रीयूनियन है, थोड़ा सा टाइम लगेगा, लेकिन मुझे बहुत लोग की रीयूनियन दिख रही है। कुछ के पार्टनर अभी कमिटमेंट नहीं देना चाहते हैं क्योंकि स्टेबल नहीं है, कुछ पेरेंट्स इशू है। मुझे लगा है कुछ के पार्टनर जो है मैरिड भी हैं और कुछ मेरे व्यूवर्स भी मैरिड हैं। यहाँ तक मैं, मैं देख रही हूँ दोनों भी मैरिड है, तो कहीं ना कहीं कंफ्यूजन है, क्योंकि अपने लाइफ में आपके पार्टनर की फैमिली है, बच्चे हैं, पेरेंट्स है, हो सकता है मैरिड है तो उनके हस्बैंड वाइफ हो तो थोड़ा वहां से निकलना, थोड़ा सा उनको डर लग रहा है, क्योंकि वो बच्चे से बहुत ज्यादा उन्हें लगाव है, बच्चे उनकी कमजोरी है। लेकिन ऐसा नहीं है कि आपको प्यार नहीं करते हैं, लेकिन आने वाले टाइम के लिए वो काफी सोचते हैं कि आपको जस्टिस मिलना चाहिए, क्योंकि आपने उन्हें सारी खुशियां दी है, तो उनका लग, उनके मन में चलता है कि आपको भी जस्टिस मिलना चाहिए। लेकिन अभी वो बहुत हार्ड वर्क कर रहे हैं, फाइनेंस पर फोकस कर रहे हैं, कमिटमेंट देने की बात सोचते हैं, लेकिन खुलकर आपसे बात नहीं करते हैं, क्योंकि वो जानते हैं अभी स्टेबल नहीं है, क्योंकि उनकी फैमिली भी है और इस लायक नहीं है कि फिर आपको अलग से वो घर और फैमिली दे, लेकिन आपके लिए बहुत अच्छी फीलिंग्स है, बहुत प्यार है, अनकंडीशनल लव है, तो आपके लिए अलग से टाइम लगेगा थोड़ा, आपके लिए अलग से घर परिवार बनाने की कोशिश करेंगे, ऐसे उनके दिल दिमाग में चल रहा है। बहुत लोगों को कमिटमेंट मिलने वाला भी है, लेकिन जिन्होंने बैलेंस किया है और अपने ऊपर काम किया है तो बहुत लोगों की कमिटमेंट मिलने वाली है। कुछ लोग को तो मिली भी है और कुछ लोग के मैं देख रही हूँ पार्टनर बहुत कंफ्यूज हैं, सिर्फ आए हैं आपसे बातें कर रहे हैं, थोड़ी सी आपकी एनर्जी लेते हैं और आपका समाचार लेते हैं कि आप कैसे हो, क्या कर रहे हो, और फिर वो चुप हो जाते हैं। जहां आप कमिटमेंट की बात करोगे तो वो चुप हो जाएंगे, कुछ दिन के लिए वो गायब हो जाएंगे, ऐसी भी एनर्जी है। लेकिन इस वक्त आपको निगेटिव नहीं सोचना है, इस वक्त आपको पॉजिटिव रहना है। आपका दिल की सुननी है कि दिल आपका क्या कहता है। आगे बढ़ते रहिए, अपने गोल्स पर फोकस, अपने करियर पर फोकस कीजिए। और कहीं ना कहीं मेरे कुछ व्यूवर्स की मैं एनर्जी देख रही हूँ कि अब अपने आप गोल्स पर फोकस करना चाहते हो, करियर पर फोकस करना चाहते हो, तो मैं यहाँ बोलूंगी बाबू कि अपना इंट्यूशन को फॉलो करें, क्योंकि मुझे आपके लाइफ में आने वाले टाइम में मुझे सक्सेस दिख रहा है, रोमांस दिख रहा है। लेकिन यहाँ जो स्ट्रांग मैं देख पा रही हूँ कि पेरेंट्स इशू बहुत ज्यादा है, क्योंकि फाइटिंग चल रहा है, क्योंकि आपके पार्टनर आपसे शादी करना चाहते हैं। मुझे लग रहा है आप, आप या आपके पार्टनर अनमैरिड भी हो सकते हो, तो पेरेंट्स नहीं मान रहे हैं, कल्चर इशू हो सकता है, ऐसी भी है। लेकिन आने वाले टाइम में आप या आपके पार्टनर कॉम्प्रोमाइज करेंगे। लीगल इशू किसी के लिए चल रहा है तो आपके लिए पॉजिटिव होने वाला है, लेकिन कहीं ना कहीं मुझे लग रहा है कि कुछ डिसीजन आपके लिए आपके पार्टनर लेने वाले हैं, आपकी तरफ बढ़ने वाले हैं, क्योंकि उन्हें न्यू बिगनिंग करनी है, आपसे मिलनी है, आपसे बात करनी है, क्योंकि आप उनके सपने में आ रहे हो। काफी वो सोच रहे हैं कि मेरे साथ ऐसा क्यों हो रहा है, क्योंकि उनको ऐसा लग रहा है कि कहीं ना कहीं उनके लाइफ में कुछ लॉस हुआ है, या फिर देखिए मेंटली तो हमेशा डिस्टर्ब रहते हैं आपसे दूर जाने के बाद, और कहीं ना कहीं फाइनेंस भी उनकी थोड़ी सी वीक हुई है, जॉब भी बहुत व्यूवर्स के पार्टनर को नहीं है, वो काफी कोशिश कर रहे हैं, तो उन्हें लगता है कि कहीं ना कहीं आपके दिल दुखाने से ये काम मेरे साथ नहीं बन रहा है, और कहीं ना कहीं आपके पार्टनर आपकी तरफ बढ़ेंगे और आपसे हीलिंग लेंगे, खुशी पीस शांति मिलती है, और किसी काम में किसी काम में वो एक्शन लेते हैं तो उनको सफलता मिलती है। और ये चाह रहे हैं कि आपसे नई शुरुआत की जाए, प्लानिंग करते हैं, प्लानिंग करने के बाद आपसे मिलने की भी वो कॉल मैसेज भी आपको कर सकते हैं। लेकिन डियर आप लोग सोच लीजिए, समझ लीजिए, थोड़ा सा हेल्थ पर आप थोड़ा ध्यान दीजिए, ठीक है। कुछ आप जिसको ढूंढ रहे हो, किसको ढूंढ रहे हो, अपने अंदर आत्मा से जुड़िए। आपका अंतर आत्मा ही आपको जवाब देगा कि सही पर्पस, सही दिशा आपके लिए क्या है। तो मैं फिर से यही बोलना चाहूँगी कि आपको खुद से जुड़ने की जरूरत है। उन्हें गिल्ट होता है, लेकिन अभी मैं यहाँ देख रहा हूँ, आज की अभी की एनर्जी है, सिर्फ वो फील कर रहे हैं और आपके लिए बहुत प्यार फील कर रहे हैं। लेकिन अभी जो चाहोगे कि अभी जस्ट आपको कमिटमेंट दे, तो ऐसी एनर्जी नहीं है। अगर आप मांगते हो तो वो फिर चले जाते हैं। इसलिए आप मेडिटेशन कीजिए, मैनिफेस्ट कीजिए, टेलीपैथी से बात कीजिए, जो करना है अपने आप को पहले हील कीजिए। जितना आप पॉजिटिव रहेंगे, खुद को हील करेंगे, बैलेंस करेंगे, तभी आपके पार्टनर आपकी तरफ एक्शन लेंगे, क्योंकि सब कुछ आप पे डिपेंड करता है, आपकी एनर्जी पे डिपेंड करता है। लेकिन ऐसा नहीं है कि आपके पार्टनर जहां है जैसे हैं वो खुश हैं, लेकिन मैस्कुलाइन एनर्जी ऐसी ही होती है, दिखावा कुछ और करते हैं और अंदर से कुछ और होते हैं। भले ही ईगो स्टिक बहुत है आपके पार्टनर, लेकिन कहीं ना कहीं आने वाले टाइम में आपके तरफ झुकना ही है उनको। आज कल किसी दिन भी उनको झुकना ही पड़ेगा, क्योंकि आपके बिना, आपकी एनर्जी के बिना उनकी लाइफ में कुछ नहीं है, ना पीस है, ना शांति है, ग्रोथ भी नहीं है। तो डियर, ये सब आपके ऊपर डिपेंड करता है। तो आप अपने स्पिरिचुअल ग्रोथ पर ध्यान दीजिए, इंट्यूशन को फॉलो कीजिए, एंजल से मदद मांगिए। तो डियर, ये थी आपके पार्टनर की करेंट एनर्जी डियर। तो आपको कहीं भी लगता है कि आपके पार्टनर आपके साथ एनर्जी चुरा कर ले जाते हैं, तो प्लीज मैं यहाँ बोलूंगी कि सोच समझ कर कदम बढ़ाएं, खुद से बात करें, एंजल से हमेशा मदद मांगे। आपको एंजल्स हर वक्त आपको मदद देंगे। लेकिन मैं यहाँ बोल दूं कि अभी मेरे कुछ व्यूअर्स इस जर्नी को जानने में लगे हैं, तो मैं यहाँ बोलूँगी कि बाबू अभी आपके पार्टनर भले ही दूर है, सेपरेशन में है, लेकिन अपने ऊपर फोकस कर रहे हैं, लेकिन आपकी तरफ बढ़ेंगे तो सिर्फ आपकी एनर्जी लेने आएंगे और आपसे थोड़ा सा अट्रैक्शन होगा। तो मैं यहाँ अभी भी लास्ट में बोलूँगी, सोच समझ कर प्रिकॉशन लेकर चलना, क्योंकि अगर आपके पार्टनर आते हैं, एनर्जी लेकर जाते हैं, तो फिर आपके लाइफ में दर्द पेन बढ़ सकता है। तो आप सिर्फ मैनिफेस्ट कीजिए। अगर आपके पार्टनर के पेरेंट्स नहीं मान रहे हैं तो उनको फॉरगिव कीजिए और बोलिए एंजल से कि मेरे पार्टनर के पेरेंट्स शादी के लिए तैयार हो, मैरिज के लिए तैयार हो। आप ऐसे करके प्रेजेंट में हमेशा मैनिफेस्ट करें, आपकी विश पूरी होगी, क्योंकि सक्सेस, रोमांस सब है आपके लाइफ में, बहुत सारी खुशियां, अवेयरनेस है। तो पॉजिटिव होकर रहिए और पॉजिटिव ही रहना, रहने की कोशिश कीजिए, ठीक है। कॉल मैसेज आता है तो झगड़े लड़ाई मत कीजिए, अपने से कॉल मैसेज कभी मत कीजिए, ठीक है। तो चलिए डियर, ये थी आपके पार्टनर की करेंट एनर्जी। अगर मेरी वीडियो आपको अच्छी लगती है तो लाइक करें, शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, बेल आइकन जरूर दबाएं dear. So God bless you and thank you.